हेलो दोस्तों, स्वागत है Boxer Education यूट्यूब चैनल में। आज इस क्लास में रेलवे के लिए कुछ महत्वपूर्ण GK GS का अध्ययन करने वाले हैं, जो परीक्षा के दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण है। इससे पहले मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य करें। चलिए शुरू करते हैं प्रथम सवाल से। 1917 की कलकत्ता अधिवेशन में कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो कांग्रेस के अध्यक्ष एनी बेसेंट थे। कौन थे दोस्तों? Annie Besant. Annie Besant Congress की पहली महिला अध्यक्ष थी। और मदन मोहन मालवीय ने 1915 ईस्वी में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। मौलाना अबुल कलाम आजाद के द्वारा इंडिया विज फ्रीडम पुस्तक लिखा गया है। सेकंड प्रश्न, वंदे मातरम के प्रथम संपादक कौन थे? तो वंदे मातरम के प्रथम संपादक अरविंद घोष थे। कौन है दोस्तों? अरविंद घोष। और वंदे मातरम बंकिम चट्टोपाध्याय के द्वारा लिखा गया है। इसे संस्कृत भाषा में लिखा गया था। बाद में 1882 ईस्वी में बंगाली उपन्यास आनंद मठ में शामिल कर दिया गया और रविन्द्रनाथ टैगोर को गुरुदेव के नाम से जानते हैं। थर्ड प्रश्न, निम्नलिखित में से किस देश के साथ भारत का काला पानी और सुस्ता क्षेत्रीय विवाद है? तो यह विवाद नेपाल के साथ है। किसके साथ दोस्तों? नेपाल के साथ। चौथा प्रश्न, जालियांवाला बाग कांड की जांच के लिए बने समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो अंग्रेजों की तरफ से हंटर आयोग बनाया गया था, जिसका अध्यक्ष हंटर थे। और कांग्रेस की तरफ से तहकीकात समिति का गठन किया गया था। तहकीकात समिति का गठन किया था और इसके अध्यक्ष मदन मोहन मालवीय थे। मदन मोहन मालवीय ने 1915 ईस्वी में बीएचयू की स्थापना की थी। पांचवा प्रश्न, किस मुगल सम्राट को जिंदा पीर या जीवित संत के नाम से भी जाना जाता है? तो ये थे औरंगजेब, जिसे जिंदा पीर के नाम से जानते थे। मोहम्मद शाह को रंगीला कहा जाता था और फर्रुखसियर को घृणित कायर कहते हैं। किसे कहते हैं? घृणित कायर फर्रुखसियर को। जबकि जहांदार शाह को लपटक मूर्ख कहा जाता था। क्या कहते हैं दोस्तों? लपटक मूर्ख कहा जाता था। छठा प्रश्न, निम्नलिखित में से किसने पहली बार 1837 में ब्राह्मी लिपि को समझा था? तो ब्राह्मी लिपि को समझने वाले जेम्स प्रिंसेप थे दोस्तों। कौन थे? James Prinsep. और भारत की प्राचीनतम लिपि ब्राह्मी लिपि है। ऋग्वेद की लिपि ब्राह्मी ही लिपि है।
अलेक्जेंडर कनिंघम को भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के जनक माने जाते हैं। सातवां प्रश्न, 1929 में खुदाई खिदमतगार को किसने संगठित किया था? तो खुदाई खिदमतगार को अब्दुल गफार खान ने संगठित किया था। इसे सीमांत गांधी के नाम से भी जानते हैं। आठवां प्रश्न, भारतीय संविधान की अनकही कहानी के लेखक कौन है? तो इस कहानी के लेखक राम बहादुर राय हैं। कौन है दोस्तों? राम बहादुर राय। मदन मोहन मालवीय ने 1915 में BHU की स्थापना की थी। 9 नंबर, संविधान में मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग एक ही बार किया गया, वह कौन सा अनुच्छेद है? तो वह अनुच्छेद 352 है, जो मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग किया गया है। मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग 44वां संविधान संशोधन 1978 ईस्वी में किया गया है। अभी तक मंत्रिमंडल का एक ही बार किया गया है, वो भी 352 अनुच्छेद में। बाकी मंत्री परिषद का ही उल्लेख किया गया है। 10 नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा संयुक्त राष्ट्र की आधिकारिक भाषा नहीं है? तो संयुक्त राष्ट्र की आधिकारिक भाषा 6 है, जिसमें से रूसी, स्पेनी, फ्रेंच, चीनी, अंग्रेजी और अरबी है, जबकि हिंदी नहीं है। 11 नंबर, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च को मनाते हैं और विश्व जल दिवस 22 मार्च को मनाते हैं। 12 नंबर, किस हड़प्पाकालीन स्थल से नृत्य मृदा वाली स्त्री की कांस्य मूर्ति प्राप्त हुई है? तो यह मोहनजोदड़ो में प्राप्त हुई है। मोहनजोदड़ो की खोज 1922 ईस्वी में रखाल दास बनर्जी ने की थी और यह सिंधु नदी के किनारे स्थित है। सिखों के 10वें गुरु गुरु गोविंद सिंह का जन्म कहाँ हुआ था? तो गोविंद सिंह का जन्म पटना में 1666 ईस्वी में हुआ था और इसकी हत्या 1708 ईस्वी में कर दी गई थी। सिख धर्म की स्थापना गुरु नानक ने किया था और गुरु नानक का जन्म तलवंडी में हुआ था।
14 नंबर, काली मिट्टी भारत के किस प्रदेश में मिलती है? तो काली मिट्टी भारत के इनमें से सभी प्रदेशों में मिलती है। 15 नंबर, भारत के किस राज्य में सर्वाधिक खनिज लोहा पाया जाता है? तो सर्वाधिक खनिज लोहा उड़ीसा में पाया जाता है। 16 नंबर, 6 अगस्त 1945 को पहला परमाणु बम कहाँ गिराया गया था? तो पहला परमाणु बम हिरोशिमा पर गिराया गया था और उसके बाद नागासाकी पर गिराया गया था। बिहार में गर्म पानी के स्रोत कहाँ हैं? तो गर्म पानी के स्रोत राजगिरी में है। 18 नंबर, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या की वृद्धि करने की शक्ति किसके पास है? यह शक्ति संसद के पास है और राष्ट्रपति का अनुच्छेद 52 से संबंधित है। राष्ट्रपति पर महाभियोग अनुच्छेद 61 से और राष्ट्रपति का क्षमादान अनुच्छेद 72 से संबंधित है। राष्ट्रपति का शपथ अनुच्छेद 60 से संबंधित है। 19 नंबर, संघीय लोक सेवा आयोग की नियुक्ति कौन करता है? तो इसकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा दोस्तों? राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है और राष्ट्रपति की पर महाभियोग अनुच्छेद 61 से संबंधित है। राष्ट्रपति को शपथ भारत के मुख्य न्यायाधीश के द्वारा दिलवाया जाता है और राष्ट्रपति बनने की न्यूनतम आयु 35 वर्ष है। 20 नंबर, कानूनी मामलों पर केंद्र को सलाह कौन देता है? तो बताइए दोस्तों, इसका आंसर क्या होगा? तो यह भारत के महान्यायवादी जो केंद्र को सलाह देता है। यह अनुच्छेद 76 से संबंधित है। जबकि कानूनी मामलों पर राज्य को सलाह भारत के महाधिवक्ता के द्वारा दिया जाता है और महाधिवक्ता अनुच्छेद 165 से संबंधित है। दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य करें। यदि एक सरल लोलक की लंबाई दुगुनी कर दी जाए तो उसके आवर्तकाल पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो उसके आवर्तकाल पर यह √2 गुना हो जाएगा। लंबाई दुगुनी करने पर उसके आवर्तकाल √2 गुना हो जाएगा। 22 नंबर, यदि पेंडुलम की लंबाई दुगुनी कर दी जाए तो समय अवधि पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो इसकी समय अवधि बढ़ जाएगी। क्या होगी दोस्तों? बढ़ जाएगी।
23 नंबर, पौधे के कौन से भाग से हल्दी प्राप्त होता है? तो हल्दी तना से प्राप्त होता है। तना प्रकंद एक ही होता है। धातु की शुद्धता का निर्धारण किसकी सहायता से किया जाता है? तो शुद्धता का निर्धारण आर्किमिडीज के सिद्धांत से किया जाता है। 25 नंबर, पृथ्वी पर जीवन की उत्पत्ति के समय क्या अनुपस्थित था? तो अनुपस्थित ऑक्सीजन था। धन्यवाद दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब अवश्य करें।